आप सबका स्वागत है आज हम बनाएंगे चीजी वाइट सॉस पास्ता ये खाने में बहुत टेश्टी होता है आए देखते हैं किस तरीके से बनाया जाता है देखे मैंने डेक्चे में पानी दाल कर रख दी हूँ गैस पे अभी मैं इसमें दालूँगी आधा चमश नमग अभी मैं इसमें दालूँगी एक चमश तेल इससे हमारा पास्ता चिपकेगा नहीं अभी हम पानी में ओबा लाने देए देखे पानी में ओबा ला चुका है अ अभी मैं इसमें डालूँगी 200 गिराम पास्ता ये मैंने ये डिजाइन के लिए हूँ आप कोई भी डिजाइन के ले सकते हैं ये पानी में राइज़ा है अब पास्ते को हम पकने देंगे देखें पास्ता अर्चे से गल चुका है ये बड़ी साइस का हो चुका है अभी हम इसको चान लेंगे चानने के बाद मैं इसके उपड़ ठंडा पाणी डालूँगी ताकि ये एक दूसरे को चिप केंगे नहीं देखें पास्ता बनाने के लिए मैंने कड़ाई गैस पर रख दी हूँ इसमें दालूँगी एक चमज बटर अभी मैं इसमें दालूँगी एक शिम्ला मिर्ची बारिक कटी भी एक बड़ा तुकड़ा गाजर का बारिक कटा हूँग इसको मैं हलके से फ्राइ करूँगी ज देखीए अच्छे से प्राय हो चुका है अभी मैं इसको एक बटर भी निकाल दोगी उसी कड़ाई में मैं एक चमज बटर डालूँगी और इसमें दालूँगी एक चमज मैदे का आठा इसको हम बटर में भूनेंगे अच्छे से आटा दालने के बाद इसे हमें दो मिनिट तक है अच्छे से भूनना है देखें आटा भूनने के बाद मैं इसमें दालूंगे एक तक भूब और इसको अच्छे से मिक्स कर लोगी देखें सॉस गाड़ा हो चुका है अभी हम इसमें दालेंगे और एक कप दूद ताके हमारा सॉस और किरीमी हो जाए अभी हम चम्मच से इसे हिलाते ही रहेंगे अभी हम इसमें दालेंगे नमक स्वात्की सबसे आधा चम्मच काली मिली पाउडर आद्धा चमच कुटीवी लाल मिर्च और इसको दो मिनिट तक के और पकाएंगे दो मिनिट पकने के बाद मैं अब इसमें दालूँगी दो क्यूब चीज चीज को मैं ऐसा खिस कर दालूँगी अब इस चीज को अच्छे से मिक्स करना है देखें चीज अच्छे से मिक्स हो चुकी है और सॉस भी हमारा अच्छे से गाड़ा हो चुका है अब इसमें लालूँगी फ्राइ किया हुआ शिम्ला में चरगाजन और थोड़ा सा उबला हुआ स्वीट कॉन इसको भी अच्छे से मिक्स करोंगी अच्छे से मिक्स होने के बाद अभी मैं इसमें लालूँगी उड़ा हुआ पास्ता अभी हमें इन सारी चीज को अच्छे से मिक्स करना है देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है अभी मैं गैस को बन कर दूँगी माशालला चीजी वाइट सौस पास्ता बन कर तयार हो चुका है वीडियो पसंद आए तो शेर कीजे लाइक कीजे सबस्क्राइब कीजे और कमेंड में जरूर बताना चीजी वाइट सौस पास्ता कैसे बना अल्ला हाफीज